क्या आप जानते हैं कि जब आपकी पत्नी आपके खिलाफ झूठे मुकदमे दर्ज करती है तो आपका जीवन कितनी बुरी तरह से प्रभावित हो सकता है? ये न केवल आपके लिए मानसिक तनाव का कारण बनता है, बल्कि आपके परिवार और करियर को भी प्रभावित करता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कानून के पास आपकी रक्षा के लिए प्रभावी उपाय हैं? आज हम बात करेंगे कि कैसे आप झूठे बयानों और मामलों के खिलाफ मजबूती से खड़े हो सकते हैं और आपको बताएँगे कि धारा 340 CrPC या फिर 379 बीएनएसएस के तहत आप क्या कदम उठा सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि कैसे आप सच्चाई सामने ला सकते हैं और न्याय प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप अपने अधिकारों की रक्षा करें, इस कठिनाई से बाहर निकलें, तो इस वीडियो को अंत तक देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Advocate Nitish Banka. आप मेरे YouTube channel Lexspeak Legal में। आज मैं आपके सामने एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो प्रस्तुत करने वाला हूं। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे 340 CrPC और 379 बीएनएसएस आप अपने केसेस में डाल सकते हैं अगर आपके खिलाफ जो है झूठा केस हुआ है। कोर्ट का सही काम यही है कि झूठ को और सच को अलग-अलग करना, यही कोर्ट का काम होता है। और हमारा काम होता है वो रिप्रेजेंट करना, आपकी साइड को रिप्रेजेंट करना और तरीके अप्लाई करना, एप्लीकेशंस अप्लाई करना, जिससे जो है 340 CrPC या 377 बीएनएसएस भी यूज़ हो आपके लिए, आपके फेवर में। और जो झूठ बोल रहा है कोर्ट के समक्ष, उसको पर्याप्त सज़ा मिले, उसको पनिशमेंट मिले, उसको जो है दंड मिले और असल में जस्टिस हो। ये हमारा काम है, यही हमारी प्रयास रहता है जब भी हम कोर्ट में जाते हैं। पर आ, क्या आपको पता है कि प्रॉब्लम कहाँ आती है? प्रॉब्लम यहाँ आती है कि लोगों को यूज़ ही नहीं करना आता 379 बीएनएसएस या 340 CrPC। वो जैसे ही वाइफ साइड की पिटीशन आती है, हमें बोलने आ जाते हैं जी आप 340 लगाइए, ये झूठ बोल रही है, ये 340 लगाइए। देखिए ऐसे 340, 379 बीएनएसएस यूज़ नहीं होता है। आज मैं आपको कुछ केस लॉ एग्जाम्पल के थ्रू बताऊंगा कि कैसे जो है आप 379 बीएनएसएस या 340 बी जो है CrPC वो आप अप्लाई कर सकते हैं। अब हम केस स्टडी स्टडी करेंगे। मैं जो है कुछ ऐसी फालतू बातें नहीं करूंगा जो बाकी लोग कर रहे हैं, पर मैं जो है आपको करेक्ट केस लॉ मेथड के साथ, आर्टिकल के साथ और विद प्रूफ, प्रूफ के साथ मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे जो है आप 340 और 379 बीएनएसएस यूज़ कर सकते हैं अपने केसेस में। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है 340 CrPC या 379 बीएनएसएस का अप्लाई करने का एक तरीका होता है। वो क्या तरीका है, मैं अभी केस स्टडी से बहुत ईजिली आपको सब समझा देता हूँ। एक केस स्टडी थी गुजरात हाई कोर्ट की। गुजरात हाई कोर्ट में वाइफ ने जो है एक अपील की, क्योंकि लोअर कोर्ट ने 340 CrPC की कार्रवाई शुरू कर दी थी वाइफ साइड के खिलाफ। तो वाइफ ने क्या किया कि वाइफ ने जो है एक एफिडेविट दिया, हलफनामा दिया, कहा कि मैं एक हाउसवाइफ हूँ, मेरी कोई भी इनकम नहीं है। कोर्ट ने जो है उसका हलफनामा ऑन रिकॉर्ड ले लिया। उसके बाद जो है हस्बैंड साइड ने उसे क्रॉस एग्जामिनेशन में कन्फ्रंट किया कि उसको ने जो है प्रीवियस हस्बैंड से, पिछले हस्बैंड से चार लाख की एलिमनी ली थी जो उसने एग्री किया, और दूसरी उसने ये बताया कि उसके नाम पे एक एफडी है जिससे उसे इनकम आती है, जबकि उसने हलफनामे में ये बोला कि उसको कोई सोर्स ऑफ उसका कोई इनकम नहीं है। इस एविडेंस को देखकर जो है कोर्ट ने 340 की कार्रवाई शुरू कर दी। अब आप ये देखिए, ये एविडेंस आया कब? जब वाइफ साइड की तरफ से कोई एडमिशन हुआ। वाइफ साइड की तरफ से एक एडमिशन होना बहुत मैंडेटरी है अगर आपको 340 CrPC की कार्रवाई शुरू करनी है तो। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो एडमिशन लेना। अब इसके दो तरीके हैं। अब ये एक तरीका ये है कि जब आप एक 94 BNS या 91 BNS की एप्लीकेशन, CrPC की एप्लीकेशन आप लगाते हैं कोर्ट में और कहते हैं जी ये मेरी वाइफ तो काम करती है और ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं ये मंगवा लिए जाएं उसके एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयर से। जनरली प्रैक्टिस में देखा गया है कि वाइफ साइड को जब जज साहब ये डॉक्यूमेंट कन्फ्रंट करते हैं कि जी आप बताइए कि आप काम करते हो या नहीं करते हो, ये आपके खिलाफ कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं, जनरली क्रॉस एग्जामिनेशन से पहले ये स्टेज होती है, इंटरिम आर्ग्यूमेंट से भी पहले ये स्टेज हो जानी चाहिए आपकी। तो वाइफ साइड अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाएगी कोर्ट के आगे कि वो नहीं काम करती या वो करती है। अगर वो कह देती है जी नहीं मैं नहीं काम करती यहाँ पे, ये डॉक्यूमेंट झूठे हैं, तो फिर वो मैटर ऑफ ट्रायल आ जाता है। तब कई क्लाइंट्स आ जाते कहते हैं जी 340 लगा दीजिए। अब ऐसे नहीं होता है, क्योंकि वाइफ साइड से कोई क्लियर कट एडमिशन नहीं हुआ तो वो एक तरीके से मैटर ऑफ ट्रायल बन गया है, वो अब एविडेंस का पार्ट बनेगा। पर अगर वाइफ साइड खुद एडमिट कर लेती है जी मैं कार्यरत हूँ, मैं इतने सालों से इतने तक मैं कार्य कर रही थी इस कंपनी में, इतना मेरे जो है इनकम थी, और जो उसने इनकम एफिडेविट में दिखाया है कि वो कुछ नहीं कमाती है, बैंक स्टेटमेंट कंसील कर दी, एम्प्लॉयमेंट डिटेल अगर उसने कंसील की, तब 340 का केस आप लगा सकते हैं। आप एक एप्लीकेशन जो है मूव कर सकते हैं 340 CrPC या 379 BNSS में, जो अभी रिसेंट लॉ आया है। तो तब जो है कोर्ट उसकी स्टेटमेंट का संज्ञान लेते हुए, क्योंकि वो स्टेटमेंट कोर्ट के समक्ष दी है, वो ऑन ओथ स्टेटमेंट कहलाती है और वो एक क्लियर कट एडमिशन है, वहाँ पे आपका 340 बिल्कुल बिल्कुल बनता है। तो एक ये सिनेरियो है जो मैं आपको समझा रहा हूँ। दूसरा सिनेरियो जो मैं आपकी बात कर रहा हूँ वो हो सकता है क्रॉस एग्जामिनेशन की स्टेज में। सपोज वाइफ आती है, वाइफ कहती है कि जी ये डॉक्यूमेंट्स तो मेरे नहीं है, ये तो हस्बैंड फैब्रिकेट करके ले आया है, ये तो मेरे हैं ही नहीं डॉक्यूमेंट्स। तब वाइफ को जो है क्रॉस एग्जामिनेशन में हस्बैंड कन्फ्रंट कराएगा। ऑब्वियसली वो स्टेटमेंट नहीं बदलेगी, अगर बदलती है तब भी 340 का केस बनेगा, अगर नहीं बदलती है तब आपको एक और मौका मिलेगा डिफेंस एविडेंस की स्टेज पे। डिफेंस एविडेंस की स्टेज पे आप जो है ये जो रिकॉर्ड्स हैं सम्मन करवा सकते हैं उसके एम्प्लॉयर से, या फिर जो भी वहाँ पे जो भी व्यक्ति जो जहाँ पे वाइफ साइड आपकी काम कर रही है या बैंक डिटेल्स है, जो व्यक्ति बैंक डिटेल्स ला सकता है, वहाँ से आप सम्मन उसे डीई के थ्रू करवा सकते हैं, डिफेंस एविडेंस के थ्रू। और फाइनल आर्ग्यूमेंट में आर्ग्यू कर सकते हैं कि जनाब वाइफ यहाँ पे कह रही है कि वो कार्यरत नहीं है, उसकी कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, उसने क्रॉस एग्जामिनेशन में भी डिनाई कर दिया कि वो नहीं है, ये डॉक्यूमेंट फर्जी है, फोर्ज्ड है, जबकि जो गवाह मैंने एग्जामिन कराए बैंक ऑफिशियल्स या फिर मैंने गवाह एग्जामिन कराए वाइफ के खुद के एम्प्लॉयर के एचआर, और वो सारे डॉक्यूमेंट्स लेके आए, उन्होंने टेस्टिफाई किया, उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि ये सारे डॉक्यूमेंट्स मेरी वाइफ को बिलोंग करते हैं, या तो वाइफ झूठ बोल रही है या ये ऑफिशियल्स जिनका कोई मोटिव नहीं है ये लोग झूठ बोल रहे हैं। तो यहाँ पे जो है कोर्ट ऑब्वियसली बिलीव करेगा उन बैंक ऑफिशियल्स या फिर जो ऑफिशियल्स जो कागज़ लेके आए हैं, और यहाँ पे जो कोर्ट है 340 की कार्रवाई अब इनिशिएट कर सकता है। तो हमेशा जो है जब भी फाइनल आर्ग्यूमेंट के टाइम पे आप 340 की एप्लीकेशन साथ ही साथ आर्ग्यूमेंट्स के साथ ही साथ आप लगवा सकते हैं। हो सकता है जजमेंट आ जाए उसके बाद आपकी 340 कंसिडर की जाए। तो अब यहाँ पे दो सिनेरियोज हैं। जो ये दूसरा सिनेरियो है, जब जब ये डॉक्यूमेंट्स आपके दूसरे विटनेसेस डीई की स्टेज पे लाते हैं तब 340 इनिशिएट होता है या 379 BNSS इनिशिएट होता है। वो स्टेज को हम कहते हैं कि वहाँ पे हम जो 340 की प्रक्रिया है लास्ट में लगाएंगे, बिल्कुल भी शुरू में नहीं लगाएंगे, उस क्रॉस एग्जामिनेशन से के बाद नहीं लगाएंगे, डी के बाद लगाएंगे जब जजमेंट आने वाली होगी, जब फाइनल आर्गूमेंट के लिए आपका केस होगा। और पहले जो मैंने बताया कि वाइफ ने खुद ही एडमिट कर लिया 91 CrPC जब आपने फाइल की, जब एक एप्लीकेशन फाइल की डॉक्यूमेंट्स लाने के लिए, तब आप 340 तब भी लगा सकते हैं उस स्टेज पे। तो ये अलग-अलग स्टेजेस होती है, सही टाइम पे आपको लगाना बहुत ज़रूरी है। जो पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट की जजमेंट है वो लास्ट वाले सिनेरियो की बात करती है कि जब आपने डॉक्यूमेंट्स और लोगों से मंगवाए, बैंक से मंगवाए, एचआर से मंगवाए डॉक्यूमेंट्स, तब जो है 340 की कार्रवाई कैसे इनिशिएट होगी, वो Punjab and Haryana high court की जजमेंट है जो मेरे आर्टिकल में आपको मिल जाएगा। ये आर्टिकल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। इसके अलावा मैंने एक किताब भी लिखी है मेंटेनेंस के ऊपर, वो भी आप पढ़ सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें मैंने क्लियर जो है कैसे 340 CrPC अप्लाई करना चाहिए, क्या-क्या जो है डॉक्यूमेंट्स, कैसे एप्लीकेशन है, ये सब चीज़ों को मैं बारे में जो है विस्तार से मैंने एक चैप्टर ही डेडिकेट किया हुआ है उस बुक में। तो वो बुक बहुत हेल्पफुल है, काफ़ी लोगों ने डाउनलोड करी है वो बुक, तो आप भी ज़रूर जो है वो डाउनलोड कीजिए और कमेंट में लिखिए कि क्या आपका केस बनता है 340 CrPC का, क्या आपके फैक्ट्स हैं 340 CrPC के, मैं उस पर ज़रूर अपनी ओपिनियन या राय दूंगा। बहरहाल वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद, थैंक यू वेरी.